Hello learners, welcome to channel. तो जैसा कि आपको पता है कि ए में ऑनलाइन एग्जामिनेशन इवन सेमेस्टर 2020-21 के स्टार्ट हो चुके हैं 20 जुलाई से। तो इस ड्यूरेशन में जो भी स्टूडेंट्स मॉक एग्जामिनेशन दे रहे होंगे तो उनको जो है प्रॉब्लम आ रही है, वो लॉगिन नहीं कर पा रहे होंगे या फिर उनके पास सामने आ रहा होगा कि no test अवेलेबल। तो एक्चुअली में जिस दिन ऑनलाइन एग्जामिनेशन एंड सेमेस्टर जो फाइनल एग्जामिनेशन है उसका ऑनलाइन एग्जामिनेशन हो रहा होता है, उस दिन जो है स्टूडेंट्स को ये खासकर प्रॉब्लम आ रही है, उस दिन वो मॉक एग्जामिनेशन नहीं दे पाएंगे। तो जिसके लिए यूनिवर्सिटी में सर्कुलर भेजा है सभी कॉलेजों को, उन्होंने बताया है कि जो है ए के टी यू में जिस दिन भी ऑनलाइन एग्जामिनेशन कंडक्ट किया जा रहा होगा, फाइनल ईयर का जो एग्जामिनेशन हो रहा है, जो फाइनल सेमेस्टर के एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जा रहे हैं, उस ड्यूरेशन में जो है स्टूडेंट मॉक एग्जामिनेशन नहीं दे पाएंगे। तो आप ये देख सकते हैं लिखा हुआ है कि अंतिम वर्ष के छात्रों की ऑनलाइन परीक्षाएं दिनांक 20 जुलाई 2000 से आयोजित कराई जा रही हैं तथा उक्त परीक्षा के साथ सभी वर्षों में अध्ययनरत छात्रों का मॉक टेस्ट भी कराया जा रहा है। तो उक्त परीक्षा हेतु सभी वर्षों के में अध्ययनरत छात्रों द्वारा मॉक टेस्ट में प्रतिभाग करने के कारण ऑनलाइन परीक्षाओं में कुछ कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है, जिसके दृष्टिगत मॉक टेस्ट में प्रतिभाग कर रहे छात्रों का मॉक टेस्ट परीक्षा दिवसों में केवल छः से सात यानी शाम को छः बजे से सात बजे तक ही आयोजित कराया जाएगा। तो स्टूडेंट अगर आप जो है मॉक एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं और उसी दिन जो है ए के टू के फाइनल एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जा रहे होंगे ऑनलाइन में, तो आप जो है दिन में नहीं दे पाएंगे, आपको शाम को छः से सात बजे के बीच में मॉक एग्जामिनेशन देने का मौका मिलेगा। वहीं पे संडे है या फिर बाकी कोई ऐसा दिन है जिस दिन मॉक एग्जामिनेशन नहीं है, जिस दिन ऑनलाइन एग्जामिनेशन नहीं हो रहा है फाइनल सेमेस्टर का, उस दिन जो है आप पूरे दस से छः बजे के बीच में दे सकते हैं। लेकिन अगर किसी दिन ए के टू के ऑनलाइन एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जा रहे हैं तो उस दिन अगर आपको मॉक एग्जामिनेशन देना है तो आपको शाम को छः से सात के बीच में ट्राई करना होगा, तभी आप मॉक एग्जामिनेशन दे पाएंगे। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये डाउट था कि sir no test found, no test found आ रहा है लॉगिन करने के बाद, तो इसी वजह से आ रहा है क्योंकि आप जो है ऑनलाइन एग्जामिनेशन ए के टू का हो रहा होता है, उस ड्यूरेशन में आप जब लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे no test फाउंड आएगा। आप शाम को छः से सात के बीच में ट्राई करिए, आपका एग्जामिनेशन आप दे पाएंगे। Wish you all the best, keep watching.